नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं the GS platform YouTube channel. तो देखिए, आज है करंट अफेयर का वीडियो नंबर 69। ये डेली करंट अफेयर का वीडियो नंबर 69 है। इससे पहले 68 वीडियोस बन चुके हैं। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं, क्योंकि मैं आपको रेगुलर वीडियो प्रोवाइड कराता रहा हूँ। और आज की वीडियो में आज तक की करंट अफेयर को मैंने शामिल किया है। पिछले दो, दो दिन से वीडियो नहीं आया है, तो मैंने उन दो तीन दिन का भी जो करंट अफेयर है वो आज मैंने कवर कर लिया है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप हमारे चैनल को इस तरह से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ उस पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको नई वीडियो नो-, नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए, मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि पिछले दो दिन से वीडियो ना आने की वजह से कुछ दोस्तों ने कमेंट किया कि क्या ये जो सीरीज़ है वो बंद हो गई है, डेली करंट अफेयर सीरीज़। लेकिन ऐसा नहीं है। मैं आज की वीडियो में पिछले दो तीन दिन की जो करंट अफेयर है उसको मैं कवर करके चल रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, आईसीसी की पहली स्वतंत्र महिला निदेशक कौन बनी? इंडियन, अ, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जो क्रिकेट की एक बड़ी संस्था है, वैश्विक संस्था है, तो आईसीसी की पहली स्वतंत्र महिला निदेशक पेप्सिको की सीईओ इंदिरा नूई को बनाया गया है। इंदिरा नूई आईसीसी की पहली स्वतंत्र महिला निदेशक बनी है। ध्यान रखेंगे इस चीज़ को, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे देखिए, एक कंफ्यूजन आपका दूर होता है यहाँ पर। वर्तमान में आईसीसी के अध्यक्ष कौन है? इस समय आईसीसी के अध्यक्ष कौन है? शशांक मनोहर। तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ को कि आईसीसी के निदेशक और आईसीसी के अध्यक्ष में अंतर है। तो दूसरा प्रश्न और पहला प्रश्न दोनों एक अलग-अलग प्रश्न है, ध्यान रखेंगे आप इस चीज़ को। वर्तमान में आईसीसी के अध्यक्ष शशांक मनोहर। आगे प्रश्न देखिए, खेलो इंडिया स्कूल गेम्स में सबसे अधिक स्वर्ण पदक किसने जीते? खेलो इंडिया स्कूल गेम्स में सबसे अधिक स्वर्ण पदक हरियाणा ने जीते हैं। ठीक है, हरियाणा ने सब सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीते और ओवरऑल पदक भी हरियाणा ने ही सर्वाधिक जीते हैं। तो ये रहा आपका तीसरा प्रश्न। चौथा प्रश्न है, विश्व बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला? तो विश्व बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत को चवालीसवां स्थान मिला है। ये इंटेलिजेंसी से रिलेटेड एक इंडेक्स था, इसमें भारत को फोर्टी फोर्थ रैंक मिली है। पांचवा प्रश्न है, तेईसवें शीतकालीन ओलंपिक खेलों की शुरुआत कहाँ हुई? देखिए, दो प्रकार के ओलंपिक खेल होते हैं, ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन। हालांकि ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का महत्व अधिक होता है, लेकिन यहाँ पर तेईसवें शीतकालीन ओलंपिक खेलों की शुरुआत प्योंगयांग में हुई है, दक्षिण कोरिया देश में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शीतकालीन ओलंपिक खेलों की शुरुआत प्योंगयांग में हुई। एक यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यह है कि वहाँ पर उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को एक ध्वज के साथ वहाँ पे मार्च किया गया है, परेड किया गया है वहाँ पर। तो काफ़ी बड़ी बात है वहाँ पर। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे कि प्योंगयांग दक्षिण कोरिया में है। तो यहाँ पर ये प्रश्न आपका कंप्लीट हुआ। छठवां प्रश्न है, प्रथम संस्कृत केंद्र का उद्घाटन, प्रथम संस्कृत केंद्र का उद्घाटन राजनाथ सिंह ने कहाँ किया? जो हमारे गृह मंत्री हैं, उन्होंने प्रथम संस्कृत केंद्र का उद्घाटन अहमदाबाद में किया, गुजरात के अहमदाबाद में किया है। यह रहा आपका छठवां प्रश्न। आगे देखते हैं, नीति आयोग के नवीनतम स्वास्थ्य सूचकांक में शीर्ष पर कौन सा राज्य रहा? तो नीति आयोग आप जानते ही योजना आयोग के स्थान पर नई संस्था बनी है, तो उसने एक इंडेक्स जारी किया है, सूचकांक जारी किया है, जिसमें स्वास्थ्य के क्षेत्र में केरल को प्रथम स्थान मिला है। केरल को प्रथम स्थान मिला है, तो ध्यान रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, मणिपुर उच्च न्यायालय की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बनी? तो हाल ही में मणिपुर उच्च न्यायालय में न्यायाधीश की नियुक्ति हुई है, जो कि मुख्य न्यायाधीश बनी है, वो है अभिलाषा कुमारी, और वो प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश भी हैं। ये रहा आपका आठवां प्रश्न। नवां प्रश्न है, हंड्रेड परसेंट एलईडी लाइटों से युक्त भारत का रेलवे जोन कौन सा बना? यानी कि पूरे सभी अपने स्टेशन पर हंड्रेड परसेंट एलईडी लाइट वहाँ पे यूज हो रही हैं, तो वो कौन सा जोन है? दक्षिण मध्य रेलवे, दक्षिण मध्य रेलवे। ये रहे आपके नौ प्रश्न जो कि इस वीडियो से रिलेटेड थे। तो उम्मीद है कि आपको ये प्रश्न पसंद आएंगे। अब है आपका पिछली बार का उत्तर। पिछली बार का उत्तर का मतलब पिछली वीडियो में मैंने जो प्रश्न पूछा था भारत के कानून मंत्री, तो रविशंकर प्रसाद उसका आंसर है। काफ़ी लोगों ने उसका आंसर दिया था। बहुत बहुत आप सभी को धन्यवाद कि आप लोग कमेंट करते हैं। नेक्स्ट देखिए आज का सवाल। जैसा कि आप जानते हैं कि हर वीडियो की सीरीज़ में मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, उसका आपसे कमेंट में जवाब मांगता हूँ। तो अगर आपको इसका आंसर आता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आता है तो आप पता करके बताएंगे। तो आज का सवाल है, उत्तर प्रदेश विधानसभा के वर्तमान अध्यक्ष का नाम क्या है? उत्तर प्रदेश की जो विधानसभा है उसके विधानसभा अध्यक्ष कौन है? विधानसभा अध्यक्ष का वर्तमान में जो नाम है वो आपको कमेंट करके बताना है। तो उम्मीद है कि इस वीडियो में आपको काफ़ी क्वेश्चन मिल गए हैं और वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो बहुत अच्छी बात है कि आप लोगों ने दो दो मॉडल पेपर मैंने आपको जारी किए थे, वो भी आपको काफ़ी पसंद आ रहे हैं। तो इसी तरह से वीडियो को शेयर करते रहना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।